हलो एब्रीबन कैसे हैं आप सब आज बनाने जारी हूँ एक और नई डिजैन का डोर मेट इसे बनाने के लिए मैंने तीन कलर की बूल ली है आप इसको साड़ी और चुननी से भी बना सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और से जरूर कीजिएगा बैल आइकन को जरूर प्रैस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नौटिविकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए सबसे पहले हम ब्लू कलर से इसमें फंदे डालेंगे ये देखिए ये दो तीन चार, पाच, छे, साथ, आठ, आठ फंदे हमने ब्लू कलर से ले लिए अब देखिए ये देखिए, चार फंदे यलू कलर से तीन, चार, आप देखिए वापस दो फंदे हम इस ब्लू कलर से लेंगे दो आपने ले लिए तो देखिए इस तरह के फंदे आपको चाहिए जितना मर्जी आप बड़ा बनाएंगे तो यहाँ पे देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे चाओदे फंदे हमने लिए हैं, आप इसको 28 फंदे में भी बना सकते हैं तो फंदे हम आपको बता देते हैं, जैसे हमने यहाँ पे 8 लिए हैं आप यहाँ पे 16 रख लीजिए, जहाँ पे हमने 4 लिए हैं, यहाँ पे आप 8 रख लीजिए, जहाँ पे 2 लिए हैं, यहाँ पे आप 4 रख लीजिए, तो इस तरह से आपका बड़ा बनके कम्प्लीट हो जाएगा, यह देखिए, यहाँ पे 14 फंदे मैंने ले लिए हैं, और देखिए 8 फंदे हमने blue डाले, 4 yellow और 2 blue, इसी तरह के फंदे आपको लेने हैं, आप इसको 28 फंदे का भी बना सकते हैं, देखिए 4 फंदे आप ये blue के कर लीजिए, 8 फंदे yellow के और 16 फंदे ये फिर से blue के, तो इस तरह से आपका 28 फंदे का भी बन जाएगा, ये मैं 14 में बता आपको फंदे आपके, देखिए यहां पर ये ऐसे 8 हैं, तो ये 4 हैं, फिर इसके हब ये हैं, तो इसी तरह से आपको लेने हैं, आप देखिए हम यहां से, first row बनेंगे, तो देखिए 1, 2, अब हम यहां पर इसको ऐसे करेंगे, yellow से बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, आप देखिए, यहां पर जो ये वाला blue है, इसमें हम color add करेंगे, ये वाला, ओरेंज, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, इस तरह से आपको ये बनाना है, अब देखिए, इसको हमने, उतारा, यहां पर हम, इस color से ही बनेंगे, ये देखिए, इसको हम इधर कर देंगे, इसको आगे लाएंगे, यहां से, अब बापस इसको हम ऐसे कर लेंगे, यहां से देखिए, जॉइंट होता जाएगा ये, तो देखिए, अब इसको हम ऐसे करेंगे, और यहां से blue से बनेंगे, एक बार हम orange से बनेंगे, यह वाले फंदे 8 जो हैं, एक बार हम ये blue color से बनेंगे, ये देखिए, ऐसे, अब यहां से हम पलट लेंगे, इसको उतार लेंगे, ये देखिए, इसको हम cross करा देंगे, इसको आगे लाएंगे, यलो से बनेंगे, इसको हम पीछे कर देंगे, blue को आगे लाएंगे, चार फंदे ये बनेंगे, अब देखिए, हम यहां से बापस पलट लेंगे, इसको, अब इस फंदे को हम उतार लेंगे, बूल अपने तरफ, यहां पे एक फंदा blue, और चार फंदे यलो, ये देखिए, अब यहां पे हम इसको ऐसे करके, और यहां से बापस ये orange color लगा लेंगे, ऐसे, ये देखिए, ये लगा लिया, ये देखिए, अब देखिए, हम इसी तरीके से, यहां पे हमने ये 8 फंदे डाले हैं, तो हम 8 रो बनाके complete करेंगे, एक, दो, दो ये डल गई है, चार-चार रो दोनो color की आ जाएंगे, अगर आपने 16 फंदे ये डाले हैं, यहां पे इतने, तो आपको ये 16 रो बनानी है, तो जितने फंदे आप बढ़ाते जाएंगे, उस हिसाब से आपकी ये रो बनती जाएंगे, तो हम यहां पे 8 रो बन तो चार-चार रो हमने दोनो color से बना ली हैं, अब देखिए, और इसको भी आगर आप count करेंगे, तो पाँच रो हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और पाँच ही इसकी आ जाएंगे, तो देखिए, अब हम अभी तक simple बुन रहे थे, अब हम एक एक फंदा छोड़ते इसको हम आगे फिर से एक फंदा ही बुनेंगे, इस मैंसे blue मैंसे एक बिना बुने छोड़ देंगे, यहीं से पलट लेंगे, इसको हम ऐसे करेंगे, यहां से चार फंदे हम yellow बनाएंगे और यहां पर, जैसे बना रहे हैं, बैसे ही बनाएंगे, एक एक रोग यह देखिए, इस तरह से, अब देखिए, इसको हम पलटेंगे, और यहां से एक फंदा उता रहेंगे इसको पीछे करेंगे, अब देखिए, ब्लू का यह फंदा भी छोड़ देंगे, यहीं से पलट लेंगे अब देखिए, इसी तरीके से हम यह वाले सारे फंदे के करके छोड़ लेते हैं, लाश्ट दो फंदे तक, इतना हम कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे यह देखिए लाश्ट के दो फंदे तक हमने छोड़ दिये एकिक करके सभी फंदे आप देखिए यहां से जो जैसे कलर से हैं वैसे ही हम इस रो में बनाएंगे इसको पीछे करेंगे इसको आगे लाएंगे ऐसे इस तरह से अब इसको आगे लाएंगे अब इसको आगे लाएंगे यह देखिए लाश्ट तक हमने यह से फिर से बना लिए अब देखिए इसी को रिपीट करते हुए हम यहां पे यह तीन बार छोड़ेंगे फंदे एक बार हमने छोड़ दिये दो बार और छोड़ेंगे तो यहां से हम यह रो बना लेते हैं अब देखिए यहां से हम फिर से औरेंज कलर से ही बुन लेंगे यह देखिए सारे फंदे यह देखिए हम यह फंदा यहां से फिर से चोड़ना स्टार्ट करेंगे और यह देखिए और लाश्ट के दो फंदे तक हम इसे फिर से छोड़ देंगे यहां से इसको लगा लेंगे यह देखिए इस तरह से तो देखिए इसी को रिपीट करते हुए हम यहां पे लाश्ट के दो फंदे तक इसको बनाएंगे फिर हम दिखाते हैं आपको यह देखिए दूसरी वार भी मैंने लाश तक इसको छोड़ दिया अब हम जो जैसे कलर से है उसको यहां तक बनाएंगे यह देखिए इसको हमें उतारना है यहां से देखिए एक इसको पीछे करना है बिलू से एक फंदा बनाना है एक ओरेंज से यह देखिए एक ए एक एक जडिए एक आड़ है एक ए यालो के सभी फंदे हमने बना लिए लाश्ट में हम बिलू से बनाएंगे यहां तक बना लिया अब हम अगली रों से छोड़ना फिर से स्टार्ट करेंगे एक बार हम और यह छोड़ेंगे अब हम यहां से और इजी से उल्टे तरफ से सारे फंदे बुन लेंगे इस तरह से देखिए हम एक बार और छोड़ लेते हैं फिर आगे का दिखाते हैं यह देखिए हमने तीसरी बार भी छोड़ लिए फंदे अब देखिए हम सिंपल रों बनेंगे जैसे हमने यहां से यह वाली रों बनाई थी यह वाली तो देखिए यहां से हम जो जैसा है उसको बैसे ही बनाएंगे इस फंदे को उतारना है और बुल को ऐसे करना है यहां से देखिए इसको हम ऐसे करना है यहां से अब जो जैसा है उसको हम बैसे ही बुनेंगे अब फंदे छोड़ना नहीं है तीन वार हमने छोड़ दिये यहां से हम औरेंज कलर लगा लेंगे सभी फंदों में यह देखे, अब यहां से देखे, इधर आ गया यह, अब देखे, यह वाला पार्ट्स जो हमने यहां से यह आठ रो बनाई थी, यह रो बनाँगी, उसके बाद फिर हम एक एक फंदा छोड़ना यह स्टार्ट करेंगे तीन बार, जैसे हमने यह वाला बनाया है, तो यह आदा बन गया, आदा हम और बना लेते हैं, सेम तरीका है, अब सिंपल यहां से आठ रो बनानी है, उसके बाद फिर देखिए, यह चीज बनानी है, एक एक फंदा छोड़ते हुए, तीन बार, तीन कलिया, यह बनाने के बाद मैं आपको इतना बना लूँ, फिर में दिखाऊंग आगे का, यह देखिए, इस तरह से मैंने यहां पर यह रो बनाने के बाद, यह तीन कलिया, ऐसे बना लिए हैं, जैसे हमने यहां बनाई थी, एक फंदा छोड़के, अब देखिए, लाश्ट में यह इतना आ जाता है, पूरा यह यहां तक देखिए, यहां तक आ जाएगा ऐसे, अब देखिए, यह कली भी पूरी हो गई, तीसरी, अब हम उदर से, उल्टे तरफ से, सभी फंदे बंद कर देखिए, दो फंदे, यह हमने ब्लू से बंद किये, उसके बाद, यलो से बंद करेंगे, एक, दो, तीन, चार, आप देखिए, यहां से, हम औरेंज से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, यह देखिए, इस तरह से हमने सभी फंदे बंद कर दिये, यहां से हम इसे कट करेंगे, और इसको हम इसमें से खीच लेंगे, यह बाले भी इसी तरह से कर लेंगे, अब देखिए, हम इसकी सिलाई करेंगे, तो सिलाई हम यहां से start करेंगे देखिए इसको हम ऐसे यहां पे मिलाते हुए सिलेंगे यह डबल बूल थी तो एक को हमने डाला है सुई में और एक को हम ऐसे ही cut कर देंगे मिलाते हुए इसको सिलना है यह देखिए यहां तक औरेंज तक हमने यह औरेंज से सिला यहां पे अब हम पक्का कर देंगे और देखिए यहां से हम यलो कलर से सिलेंगे तो अभी देखिए सिंगल बूल से सिल रही हुँ में यह देखिए इसको हमें देखिए धागे को ऐसे कर देना है और ऐसे मिला के सिलना है ताकि सीधे तरफ यह पूरा एक जैसा दिखे यह देखिए यह देखिए हम इसे भी पक्का करेंगे और उसके बाद देखिए हम यह बिलू कलर का बूल लेंगे उसमेंसे यह देखिए अब देखिए यहां से हम ऐसे बिलू कलर को इस देखिए कि यहां पर एक पूरा जोइंट हो गया अब सेंटर है इसको भी हम जॉइंट करेंगे तो देखिए इसको मिला लेना है आपको ऐसे करके और यहां से देखिए दोनों में से एक-एक फंदा उठाते हुए इसको सिलना है यह देखिए इर कि अबेखू देखिए इसको हम कट कर देंगे यहां से देगे , जो इसको करदेंगे नौट लगाने के बाद पास से कट कर देना भी कर देंगे रूसिया से ये देखिए ये सारी हम कट कर लेते हैं